दस ध्यान देने योग्य बातें। पहला, गला बैठ गया है तो क्या करें ये उपाय। दूसरा, देसी उपाय। सर्दी जुकाम में कुछ लोगों का गला बैठ जाता है। कई बार चिल्लाने या फिर खान पान बदलने की वजह से भी गला बैठ जाता है। कुछ लोग ज़्यादा सर्दी की वजह से भी गला बैठने की समस्या झेलनी पड़ती है। वैसे गला बैठने से कोई खास दिक्कत तो नहीं होती, लेकिन जब आवाज़ नहीं निकलती तो कहने सुनने में परेशानी होती है। लंबे समय तक गला बैठ जाने से खराश, गले में दर्द जैसी परेशानियाँ होने लगती हैं। कई बार ठंडा पानी पीने से गला बैठ जाता है। खास तौर से सर्दियों में ज़्यादा ठंडी चीज़ें खाने से परेशानी हो सकती है। कई बार ठंडा पानी पीने से गला बैठ जाता है। खास तौर से सर्दियों में ज़्यादा ठंडी चीज़ें खाने से परेशानी हो सकती है। आज हम आपको गले की खराश और बैठे हुए गले को ठीक करने के लिए कुछ उपाय बता रहे हैं, जिससे गले को तुरंत राहत मिलेगी। अदरक का सेवन करें। हाँ, अगर आपका गला बैठ जाए तो फिर खराश हो रही हो तो आप अदरक का इस्तेमाल ज़रूर से करें। अदरक में ऐसे तत्व होते हैं जिससे गले की खराश में आराम मिलता है और आप चाहे तो अदरक का टुकड़ा चबा लें। इसके अलावा दूध में अदरक के कुछ टुकड़े डाल दें और फिर इसे गर्मा गर्म पिए, इससे आपको काफ़ी राहत मिलेगा। आप अदरक पर नमक लगाकर भी खा सकते हैं। नमक के पानी से गरारे करें। गले की सारी समस्याओं को दूर करने का बड़ा आसान उपाय है नमक के पानी से गरारे करना। इससे गले की खराश और गला बैठने की समस्या दूर हो जाएगी। इसके लिए एक गिलास में थोड़ा गर्म पानी लें और उसमें नमक डालें। अब इस पानी से दिन में कम से कम दो तीन बार गरारे करें, आपको गले में काफ़ी आराम मिलेगा। दालचीनी का इस्तेमाल करें। दालचीनी में ऐसे गुण होते हैं जो गले के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। गला बैठ जाए तो आप दालचीनी का इस्तेमाल करें। इसके लिए दालचीनी पाउडर को एक चम्मच शहद में मिला लें और फिर इसे खा लें। इससे आपके गले को आराम मिलेगा। सेब का सिरका। कुछ लोग गला खराब होने पर सेब का सिरका यानी एप्पल साइडर विनेगर का इस्तेमाल करते हैं। एक गिलास गुनगुने पानी में एक चम्मच एप्पल साइडर विनेगर मिलाकर गरारे करने से राहत मिलेगी। काली मिर्च खाएँ। गले की समस्या को दूर करने और सर्दी जुकाम में आराम के लिए काली मिर्च का उपयोग करें। इसके लिए एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर लेकर एक चम्मच शहद में मिक्स कर लें। इसे चाट लें और फिर आधा घंटे तक पानी ना पिए। आप चाय में भी काली मिर्च डालकर पी सकते हैं, इससे बैठा हुआ गला साफ हो जाएगा।
लहसुन सूजन को कम करने में असर दिखाती है। गला सूज गया है या फिर गला बैठने के साथ साथ गले में दर्द है तो लहसुन का हल्का भून कर शहद के साथ खाया जा सकता है। लहसुन को सादा भी भून कर खा सकते हैं। पसंद आई हो तो कृपया वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर से करें और आप अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी ज़रूर से करें। हमारी वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। बहुत जल्द मिलेंगे एक वीडियो के साथ।